Customer relationship management, जिसको हम शॉर्ट में CRM भी बोलते हैं। काफ़ी लोगों को इस टॉपिक में डाउट रहता है कि यार इतना फैंसी सा नेम है इसका CRM, बिल्कुल सुन के ही घबरा जाते हैं कि क्या है टॉपिक है। तो मैं ये बताना चाहता हूँ कोई रॉकेट साइंस नहीं है इस टॉपिक में, और इस वीडियो के एंड में आपको पता चल जाएगा कितना ईजी टॉपिक है। ठीक है, तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Sonu Singh और आप देख रहे हैं Sonu Singh PPTwale. आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं Customer Relationship Management, और इस पूरी वीडियो में हम डिस्कस करेंगे क्या होता है CRM, कितने तरीके के CRM हो सकते हैं, Types या कंपोनेंट्स ऑफ CRM, Objectives और goals of CRM, Advantages and disadvantages of CRM and why CRM is so important. तो एक फुल पैकेज होने वाला है आपके लिए ये CRM video के ऊपर या CRM टॉपिक के ऊपर। ठीक है, तो लास्ट तक देखना है इस वीडियो को। स्टार्ट करता हूँ एक एग्जाम्पल के साथ, बहुत ईजी एग्जाम्पल है, मतलब CRM अभी साइड में रखो, पहले ये एग्जाम्पल देखो। ठीक है, जैसे कि मान लो ना कि मेरे एक चाचा की दुकान है। ठीक है, मेरे चाचा की दुकान मान लो कि एक जो किराना स्टोर होता है ना वो है, आपके आसपास कोई भी एक किराना स्टोर होगा उसका एक एग्जाम्पल ले लो। जैसे आप वहाँ पे जाते हो तो कई बार होता है कि मतलब वो किसी किसी कस्टमर से बहुत ज़्यादा बातचीत करते हैं, उनको उनके नाम से पुकारते हैं, मतलब उनको ऐसा लगता है कि उनको जानते हैं बहुत पहले से, लेकिन जानते नहीं है। ऐसा होता है कई बार, मतलब मेरे साथ भी हुआ है। ठीक है, तो ये क्यों करते हैं ये दुकानदार, मतलब नाम से क्यों पुकारते हैं, और शर्मा जी क्या हाल है, और गुप्ता जी सुनाइए, ये सब क्यों करते हैं? ये एक रिलेशनशिप बनाने के लिए करते हैं ताकि वो अपने कस्टमर्स के साथ रिलेशनशिप बना सके, क्योंकि उनको पता है कि उनके कस्टमर्स कितने इंपॉर्टेंट हैं, उनकी जो भी सेल्स हो रही हैं उनके लिए। ठीक है, तो कुछ चीज़ें करते हैं जैसे कि उनका नाम लेते हैं, उनको पता रहता है कि उनको क्या चाहिए। हाँ शर्मा जी आप तो ये वाला परफ्यूम यूज़ करते हैं, या ये वाला पेन यूज़ करते हैं, या ये वाला सोप यूज़ करते हैं, ये सारी चीज़ें, है ना। तो और भी कुछ क्वेश्चंस पूछते हैं वो, हाँ सर, हाँ, इस इसके बारे में आपका क्या ख्याल है, ये नई चीज़ आई है, इसको ट्राई करें। तो ये एक रिलेशनशिप बनाना होता है। तो कुल मिला के बात यही है कि जो भी एक बिजनेस है ना उसके लिए कस्टमर्स बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, और कस्टमर्स के साथ रिलेशनशिप बनाना उतना ही ज़्यादा क्रूशियल होता है उन बिजनेसेस के लिए। तो ये एग्जाम्पल होता है। और अगर marketing टर्म्स में बोला जाए तो आप अगर मानो चाहे ना मानो, जो कस्टमर्स होते हैं ना वो कस्टमर्स नहीं होते हैं, वो किंग होते हैं मार्केट के। ठीक है, उन्हीं के ऊपर डिपेंड करता है पूरा मार्केट, marketing टर्म्स में अगर देखा जाए तो। तो इस पूरी वीडियो में हम यही डिस्कस करने वाले हैं कि हम अपने कस्टमर के साथ रिलेशनशिप कैसे बना सकते हैं और कैसे उस रिलेशनशिप को मैनेज कर सकते हैं, कैसे उस रिलेशनशिप को लॉन्ग लास्टिंग बना सकते हैं। तो अब डिस्कस करते हैं क्या होता है CRM। ठीक है, वो जो पहले वाले एग्जाम्पल्स थे ना, जो दोनों एग्जाम्पल्स मैंने बताए थे, वो दुकान वाला एग्जाम्पल, उसको ध्यान में रखना है आपको थ्रू आउट द वीडियो। ठीक है, CRM is an approach that helps business improve existing customer relationship and acquire new customers faster. तो CRM कुछ नहीं होता है, CRM एक अप्रोच होती है जिसके जरिए क्या करते हैं, जो बिजनेसेस है ना, जो उनके पहले से कस्टमर्स हैं उनके साथ रिलेशनशिप अच्छे करते हैं, और जो उनके कस्टमर्स नहीं हैं उनको उनका कस्टमर्स बनाते हैं, मतलब उनको ऐसे परसुएट करते हैं कि वो उनकी चीज़ें ट्राई करें या उनके पास जाके वो चीज़ खरीदें। ठीक है, A CRM tool lets you store customer and prospect contact information, sales opportunities, record service issues and manage marketing campaign all in one central location. तो एक CRM एक ऐसे टूल होता है, ठीक है, ज़्यादा कंफ्यूज नहीं होना है। CRM एक मान लो एक सॉफ्टवेयर है, ठीक है, उस सॉफ्टवेयर के अंदर क्या कर रहे हो आप, कस्टमर्स की सारी डिटेल रख रहे हो, कस्टमर्स हो गए या प्रोस्पेक्ट कस्टमर्स हो गए, उनकी सारी डिटेल रख रहे हो, ये सारा कुछ जो डेटा रख रहे हो वो एक सॉफ्टवेयर में रख रहे हो, उसको आप CRM बोल दे रहे हो, ठीक है। And make information about every customer interaction available to anyone at your company who might need it. और ये नहीं कर रहे हो कि आप एक सॉफ्टवेयर में रख रहे हो तो अपने पास ही रख रहे हो सारी इन्फॉर्मेशन, नहीं, जो भी आपकी कंपनी में लोग हैं ना, जो भी आपकी कंपनी में काम कर रहा है, जिसको कस्टमर्स की डेटा की ज़रूरत हो सकती है, उसके लिए वो मतलब अवेलेबल करा रहे हो वो इन्फॉर्मेशन। हाँ भाई, ये सारे हमारे प्रॉस्पेक्ट्स हैं, इनको ये सारी चीज़ें चाहिए, ये सारे इश्यूज हैं इनके, ठीक है। बहुत बड़े लेवल पे होता है ये, और उसको हम CRM बोल देते हैं, उस सॉफ्टवेयर को हम CRM बोलते हैं या customer relationship management software बोल सकते हैं, ठीक है। और स्टार्टिंग में ही बता रहा हूँ इस वीडियो की, वीडियो बहुत लंबी होने वाली है, ठीक है। मेरे को भी नहीं पता कि कितनी लंबी खिंचेगी वीडियो, क्योंकि काफ़ी चीज़ें हैं इस वीडियो में, तो खाना पानी जो भी है अपना साथ में लेके बैठना है, ठीक है, बीच में उठना मत, नहीं तो डिस्ट्रैक्ट हो जाओगे। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये। तो CRM इसे बोलते हैं, एक सॉफ्टवेयर है जिसके अंदर हम कस्टमर की सारी इन्फॉर्मेशन रख रहे हैं ताकि हम उसको यूज़ करके क्या कर सकें, कस्टमर्स को मतलब अच्छे से रिलेशनशिप बना सके कस्टमर्स के साथ और कस्टमर्स को, नए कस्टमर्स को एक्वायर कर सकें। अभी तक तो हमें ये समझ में आया। Today when you hear about CRM, it mostly refers to CRM software. जैसे कि मैंने बताया था कि अगर आप CRM के बारे में सुनते हो ना, तो एक सॉफ्टवेयर होता है CRM का मतलब। This software ensures that every step of interaction with consumers goes smoothly and efficiently in order to increase the overall profits. ठीक है, तो ये सॉफ्टवेयर का काम यही होता है कि कोई भी कस्टमर के साथ आप इंटरेक्शन कर रहे हो ना, कस्टमर से कुछ भी कांटेक्ट कर रहे हो, कुछ भी कर रहे हो, वो बहुत ज़्यादा स्मूथली हो और एफिशिएंटली हो, कि आपको पता रहे कि आप किस कस्टमर्स के पास जा रहे हो, उनकी क्या नीड है, क्या चाहते हैं वो, वो सारा सॉफ्टवेयर में स्टोर रहता है। ठीक है, the software gather customer data from multiple channels. बहुत सारे जरिए हैं जिनके जरिए इन सॉफ्टवेयर में डेटा डाला जाता है। मैंने जैसा कि बताया था बहुत बड़े लेवल पे होता है ये, ठीक है। जैसे कि आप ब्राउजर में कोई एक वेबसाइट खोलते हो तो आपको लगता है कि बस आप वो आप देख पा रहे हो उस वेबसाइट को, नहीं भाई, बहुत सारी आपके पीछे ट्रैकिंग जो कंपनीज है ना जो उस चीज़ को ट्रैक कर रही हैं, वो सारा आपका डेटा स्टोर हो रहा है कहीं ना कहीं। फ़ोन में आप कोई भी ऐप डाउनलोड करते हो, कुछ भी हरकतें करते हो फ़ोन में, व्हाट्सएप पे इवन चैट भी करते हो तो भी आपका डेटा स्टोर होता है ये CRM सॉफ्टवेयर के अंदर, ठीक है। Hence, CRM stores detailed information on overall purchase history, personal information and even purchasing behavior patterns. ठीक है, इसलिए CRM के अंदर क्या-क्या स्टोर हो सकता है, परचेज हिस्ट्री कि आपने क्या-क्या खरीदा अभी तक, कोई एक वेबसाइट से क्या कुछ खरीद रहे हो तो दूसरी वेबसाइट पे उसके ऐड आने लग जाते हैं, यूट्यूब पे उसके ऐड आने लग जाते हैं, आपकी पर्सनल इन्फॉर्मेशन स्टोर हो रही है, परचेजिंग बिहेवियर पैटर्न स्टोर हो रहे हैं कि आपने वो चीज़ कितने, मतलब एक महीने में कितनी बार उस चीज़ को खरीद रहे हो, ये सारी चीज़ें।
ठीक है, तो अभी तक हमें यही पता चला इस स्लाइड से भी कि CRM एक सॉफ्टवेयर होता है जिसके अंदर अगर आप कस्टमर हो तो आपकी सारी इन्फॉर्मेशन स्टोर हो रही है। अब देख लेते हैं कितने तरीके के CRM हो सकते हैं। ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसलिए मैं स्टार्टिंग में डिस्कस कर रहा हूँ कि कितने तरीके के CRM हो सकते हैं, Types या कंपोनेंट्स ऑफ CRM। सबसे पहला होता है ऑपरेशनल, सेकंड होता है Analytical एंड थर्ड होता है Collaborative CRM। ठीक है, अभी नाम बहुत फैंसी फैंसी से हैं, बहुत ऐसे अटपटे से नाम है, तो सुन के इसको क्या बोलते हैं कि कंफ्यूज नहीं होना है। ठीक है, बहुत ईजी है इनका जो, जो एक्सप्लेनेशन है और मैं बहुत ज़्यादा ईजी बनाने की कोशिश करूंगा भी। तो पहले मैं ऐसे ऊपर ऊपर से बताता हूँ। Operational CRM का मतलब हो गया जो भी ऑपरेशंस वगैरह होते हैं ना कंपनी में, ऑपरेशंस क्या क्या हो सकते हैं, जिस जिस ऑपरेशन से हम कस्टमर्स को इंटरेक्ट करते हैं वो उससे रिलेटेड सारी चीज़ें। Analytical मतलब एनालिसिस वगैरह करना, चार्ट्स वगैरह बनाना, वो सब Analytical हो गया। Collaborative मतलब कोलैबोरेशन वगैरह, एक से ज़्यादा लोग जिसमें इन्वॉल्व रहते हैं। ठीक है, मैंने अभी ऊपर ऊपर से बता दिया, अभी डिस्कस करते हैं डिटेल में। सबसे पहला आ गया operational CRM। As the name suggests, an operational CRM assists businesses in managing their day-to-day marketing, sales and customer service operations. तो डे टू डे जो भी ऑपरेशंस होते हैं ना, marketing से रिलेटेड हो सकते हैं, सेल से रिलेटेड हो सकते हैं और Customer Service या सर्विस से रिलेटेड हो सकते हैं। तो ये तीन चीजें इसमें गौर करने वाली हैं, marketing, sales and service. It's specially designed to help facilitate activities that have to do with customers. ठीक है, कस्टमर से रिलेटेड जितनी भी एक्टिविटीज है ना उसके लिए डिजाइन किया जाता है और ये भी एक सॉफ्टवेयर ही मान लो। ठीक है, Operational CRM भी। An operational CRM is conceivable for every interaction that your brand has with current and potential clients या customers. ठीक है, तो Operational CRM में यही हमने सीखा कि जो भी कस्टमर के साथ इंटरेक्शन वगैरह होते हैं, marketing से रिलेटेड, सेल से रिलेटेड, Customer Service से रिलेटेड, उसका जो भी है लेखा जोखा रखता है Operational CRM। इसमें तीन चीजें आती हैं, मैंने बताया था, सेल्स, marketing और सर्विस। तो सबसे पहले देखो Sales Automation क्या होता है। Operational CRM में एक टर्म होता है Sales Automation, इसको Sales Force Automation भी बोलते हैं। Automation का मतलब पहले बता देता हूँ, सेल्स का आपको मतलब पता है। Automation का मतलब होता है कि मतलब मशीन्स जिसमें इन्वॉल्व हो जाती हैं, जिसमें मैनुअल काम ज़्यादा नहीं होता है, मतलब ऑटोमेटिक काम होता है जिसमें, है ना। It provides a standard for handling sales processes and general phrases for sales process for all the company sales department. इसमें कितना सेल्स यूज हो गया, मतलब कुल मिला के बात यह है कि जो सेल्स डिपार्टमेंट है ना, उनके लिए जो भी चीज़ें होती हैं वो ऑटोमेटिकली स्टोर होती रहती हैं इस सॉफ्टवेयर में। This might involve automatically tracking a contact and updating their status from prospect to qualified lead once they have completed certain actions or met specific criteria. तो इस सॉफ्टवेयर के हिसाब से क्या होता है, Sales Automation CRM के सॉफ्टवेयर के हिसाब से होता है कि जो भी मतलब प्रोस्पेक्ट्स हैं जो हमारा सामान खरीद सकते हैं, जो हमारे कस्टमर्स बन सकते हैं, अगर वो कुछ ऐसी हरकत करते हैं जिससे वो क्वालिफाइड लीड बन जाते हैं, तो ये Sales Automation सॉफ्टवेयर बता देता है, ऑटोमेटिकली ट्रैक कर लेता है उस चीज़ को।
Design to simplify the sales process for a company, ठीक है, जैसे कि मैंने ऊपर भी बताया था कि ये सेल्स टीम के लिए ही होता है ताकि सेल्स को बढ़ावा मिल सके। It allows its staff to spend much more time in communicating directly with potential customers and solidifying the loyalty of customers already on board. ठीक है, तो इससे क्या होता है, सेल्स टीम जो होती है ना, उनको ज़्यादा टाइम मिल जाता है कस्टमर के साथ इंटरेक्ट करने के लिए और जो मतलब पहले से हमारे कस्टमर्स हैं उनको और अच्छा उनके साथ रिलेशन बनाने के लिए। अगर सेल्स टीम इन सब चीज़ों में जुट जाएगी कि हाँ भाई कितने कस्टमर्स ने क्या क्या खरीदा, ये क्या किया, ये सब उनको ऑटोमेटिकली CRM दे रहा है। सेल्स टीम का काम यही है कि कस्टमर्स के जाके कम्युनिकेट करो और उनको उनकी लॉयल्टी टेस्ट करो या जो भी चीज़ें करो, उनको रिटेन करके रखो अपने पास। बेसिकली कहने का मतलब ये है। तो Sales Automation हो गया। सेकंड होता है Marketing Automation. Sales Automation में हमें भाई सेल्स फिगर वगैरह दे दी थी, ऑटोमेटिकली मिल जाती थी सेल्स टीम को कि हाँ भाई ये हमारे प्रोस्पेक्ट्स हैं, ये सारी ये सारी हरकतें कर रहे हैं, इनके पास जाके आप कम्युनिकेट कर सकते हो। Marketing में क्या है, this type of operational CRM makes it possible for marketing team to handle monotonous and time consuming task. अब एक किसी भी कंपनी में marketing टीम होती है जो marketing वगैरह के डिसीजंस लेती है, तो जो भी रिपीटेटिव या जो भी बोरिंग और टाइम कंज्यूमिंग टास्क होते हैं ना, उनको हैंडल करने में सहायता करता है Marketing Automation CRM। Tasks like calling contacts, organizing email campaign, dispersing substance offerings that would have otherwise taken a chunk of team time are delegated to machine for better efficiency. ठीक है, ये सारे कुछ टास्क होते हैं, कस्टमर्स को कॉल करना और ईमेल वगैरह कैंपेन देखना, ये सारा marketing टीम का काम होता है। ठीक है, जो भी प्रमोशनल ईमेल्स भेजने होते हैं, ये सारी चीज़ें करनी होती हैं, तो ये सारा क्या कर दिया, ऑटोमेटेड कर दिया operational CRM के जरिए। ठीक है, कि किस कस्टमर को कौन सी marketing टेक्निक यूज करनी है, कौन से ईमेल्स भेजने हैं, कौन से मतलब कॉल, मतलब किस कस्टमर्स का किस चीज़ में इंटरेस्ट है, उसके हिसाब से उन चीज़ों को भेजना कस्टमर के पास, प्रमोशन करना उस हिसाब से। ये हो गया Marketing Automation। In marketing campaign management involves marketers to use customer specific information to determine, evaluate and develop communication that are targeted to customers in individual. ठीक है, तो जैसे कि नेटफ्लिक्स का एग्जांपल लो, आप आपके पास नेटफ्लिक्स होगा, आपके फ्रेंड के पास भी नेटफ्लिक्स होगा, लेकिन आप जब होम पेज खोलते हो, आपका फ्रेंड जब होम पेज खोलता है, दोनों का होम पेज अलग आता है, आपके सजेशंस अलग आते हैं नेटफ्लिक्स में, उसके सजेशंस अलग आते हैं। ऐसा कैसे होता है? ऐसा Marketing Automation के जरिए होता है। आप जो भी मतलब चीज़ें देख रहे हो नेटफ्लिक्स पे, उस हिसाब से क्या करती है Marketing Automation सॉफ्टवेयर, वो सारी चीज़ें ग्रैब कर लेता है और उस हिसाब से आपको सजेशंस देता है। ऑलराइट, तो इंडिविजुअल आपको मतलब ऐसी यूनिकनेस फील होती है, हाँ भाई कंपनी मेरे लिए स्पेशली कुछ कर रही है। थर्ड होता है Service Automation, जिसको हम Customer Service Automation भी बोल सकते हैं। This helps you automate the process it use to reach out to its customers, enhance customer experience, communication and care, to keep them coming back and even incentivize them to advertise the company image in person. ठीक है, बहुत ऐसे टफ टफ वर्ड्स हैं इसके अंदर, उसके ऊपर नहीं जाना है।
मैं शॉर्ट में बताता हूँ। इसका मतलब ये है कि उस प्रोसेस को ऑटोमेट कर दो या ऑटोमेट मतलब मशीन के थ्रू कर दो उस प्रोसेस को जिसमें ह्यूमन का इन्वॉल्वमेंट ना हो, ताकि जो कस्टमर्स है ना वो कस्टमर्स का एक्सपीरियंस अच्छा हो, कम्युनिकेशन अच्छा हो कस्टमर्स का, तो उनके साथ केयर अच्छी हो। आगे बढ़ते हैं, समझ में आ जाएगा, थोड़ा कंफ्यूजिंग हो रहा है ये। Tools you can find include live chat, triggered email response, offline help and online knowledge base to navigate the customer, for example FAQ, blogs etcetera. ठीक है, अब समझ में आया कि जो कंपनीज होती है ना अपने वेबसाइट पे लाइव चैट्स दे देती हैं कि हाँ भाई अगर आपको कोई दिक्कत है तो आप चैट कर लो, ईमेल रिस्पॉन्सेज जो होते हैं ट्रिगर हो जाते हैं ऑटोमेटिकली, ऑफलाइन हेल्प मिल जाती है उनको कि कहीं से यहाँ पे जाके आप ये हमारे सेंटर्स हैं यहाँ पे पूछ लो। ऑनलाइन हम उनका पूरा एक नॉलेज बेस रहता है जहाँ पे आप जाके पढ़ सकते हो कंपनी के बारे में, जैसे अमेजोन के हेल्प पेजेस होते हैं, है ना, ये सारी चीज़ें हैं। तो ऑटोमेट कर दिया इस चीज़ को, इसमें हर एक चीज़ में ह्यूमन का इन्वॉल्वमेंट नहीं रह रहा है। ठीक है, सेल्फ सर्विस कर दिया एक तरीके से। Chat bots are also becoming more popular as a means of addressing the customers concern. तो चैट बॉट्स देखे होंगे आपने कि हाँ भाई कुछ भी ऐसे लिखो आप तो वहाँ से ऑटोमेटेड एक रिस्पॉन्स आता है, तो वो भी एक CRM के जरिए ही किया जाता है। ये तो हो गया operational CRM. सेकंड होता है Analytical CRM, जिसमें एनालिसिस वगैरह, डेटा वगैरह बहुत ज़्यादा यूज किया जाता है। While operational CRM facilitate frontline business activities, analytical CRM work behind the scene to crunch collected data. ठीक है, तो जो Operational CRM हमने अभी तक पढ़ा था वो फ्रंट लाइन है, कस्टमर से जो इंटरेक्ट हो रहा है उसके लिए होता है। Analytical CRM होता है जो बैक एंड में काम चल रहा है कि वहाँ डेटा कैसे कलेक्ट हो रहा है, क्या क्या चीज़ें हो रही हैं। Analytical CRM tracks multiple performance metrics to provide actionable insight to inform business decision across your company. ठीक है, तो Analytical CRM के जरिए आप क्या कर रहे हो, बहुत सारा डेटा जो है वो कलेक्ट करने की कोशिश कर रहे हो बहुत सारे इनसाइट के जरिए। ठीक है, थोड़ा सा और पढ़ते हैं इसको। An analytical CRM system is much concerned with gathering customer data and studying it for patterns and trends. ठीक है, तो एनालिटिकल डेटा के अंतर्गत क्या कर रहे हो आप, कस्टमर का डेटा गैदर करने के ऊपर बल दे रहे हो ताकि कस्टमर का पैटर्न पता चल जाए कि हाँ भाई किस तरीके से वो क्या कर रहा है, रिएक्ट कर रहा है, किस तरीके से क्या कर रहा है, परचेज वगैरह कर रहा है कोई भी आइटम, क्या उसका ट्रेंड है। These data include the customer contact info, feedback and any other relevant info that will help to identify patterns and preferences. तो ये सारे इसमें information आ सकते हैं। तो बेसिकली कस्टमर का डेटा आप गैदर करने की कोशिश कर रहे हो। The more data your business gathers on consumer behaviors, patterns and pain points, the better you tailor your marketing and sales strategies to new and existing customer. तो क्योंकि Analytical CRM है, इसमें आप डेटा गैदर करने के ऊपर बल देते हो, तो इसलिए यही कहा गया है कि आप जितना ज़्यादा से ज़्यादा डेटा गैदर कर पाओगे कस्टमर बिहेवियर को लेकर, उसके पैटर्न को लेकर, जो भी उनको दिक्कतें इश्यूज आ रही हैं उसको लेकर, तो आप मार्केटिंग और सेल्स स्ट्रैटेजीज को हेल्प कर पाओगे उस हिसाब से फॉर्म करने के लिए।
Analytical CRM accumulates and analyzes customer data of various kind included, यहाँ पे कुछ डेटा आ सकते हैं Analytical CRM में। सेल्स डेटा हो सकता है कि उसकी परचेज हिस्ट्री क्या है, उसने कितना रिटर्न किया, उसने कितना परचेज किया, कौन सी ब्रांड को प्रेफर कर रहा है। फिर उसमें फाइनेंशियल डेटा आ सकता है कि पेमेंट और क्रेडिट कार्ड किस तरीके से वो पेमेंट कर रहा है, सीओडी ज़्यादा ऑर्डर कर रहा है, क्रेडिट कार्ड से ज़्यादा ऑर्डर कर रहा है, है ना। उसके बाद आ सकता है marketing data, customer response rate to marketing campaign, की कोई एक marketing कैंपेन था, कोई एक प्रमोशन था, उसके लिए कस्टमर ने क्या उस पर रिएक्ट किया, अगर उसके ज़रिए उसने कुछ खरीदा तो उसको मतलब अलग तरीके से स्टोर किया जाएगा। कस्टमर सेटिस्फैक्शन डेटा देखा जाएगा कि कितने सेटिस्फाई हैं कस्टमर, रिटेंशन डेटा देखा जाएगा उस ब्रांड पे वो वापस आ रहे हैं कि नहीं आ रहे हैं, ठीक है। तो इतना पढ़ने की कोई ज़रूरत है नहीं, मतलब यही Analytical CRM का मतलब कि एनालिसिस करना है, कस्टमर का डेटा गैदर करना है, उसको एनालाइज करना है, उसके पैटर्न्स देखना है, उसके ट्रेंड्स वगैरह देखने हैं, ठीक है। ये तो मैंने लिखने के लिए लिख दिया, आप कुछ लिख सकते हो उसमें। ऑलराइट, थर्ड होता है collaborative CRM। Collaborative CRMs require different group in an organization to exchange client data. समझ गए? नहीं समझोगे। <laughs> तो क्या होता है Collaborative CRM कि एक सॉफ्टवेयर है ना, जैसे कि हमने CRM का मतलब समझा था, एक सॉफ्टवेयर है। Collaborative CRM का मतलब जो सॉफ्टवेयर है वो हर एक को उपलब्ध कराना, जो भी आपकी कंपनी में, ऑर्गेनाइजेशन में कि जितने भी ग्रुप्स हैं, जितने भी डिपार्टमेंट्स हैं, सबके पास उसका एक्सेस होना चाहिए ताकि सब उसको यूज में लेकर उस हिसाब से कस्टमर्स को असिस्ट कर पाए या सर्व कर पाए। This is also known as strategic CRM. इसको Strategic CRM भी बोला जाता है, which helps your organization to share the information of customers to various business units like marketing team, sales team, support team, technical support, etc. ठीक है, तो बहुत सारी टीम्स के साथ अपना CRM software share करो ताकि सबको कस्टमर्स की डेटा की ज़रूरत पड़ेगी और वो उस हिसाब से उसका डेटा यूज़ कर पाए और कस्टमर्स को उस हिसाब से असिस्ट कर पाए। Collaborative CRM can be broadly identified by two aspects, interaction management and channel management. अब ये दो तरीके के Collaborative CRM हो सकते हैं। Collaborative CRM के फर्दर दो तरीके हो सकते हैं। Collaborative CRM का मतलब क्या है कि कस्टमर्स का जितना डेटा है वो सबके पास उपलब्ध कराओ। Interaction management का मतलब कि कस्टमर ने कस्टमर के साथ या कस्टमर ने हमें कितनी बार कॉन्टैक्ट किया है, क्या इंटरेक्शन है हमारे कस्टमर के साथ, किस माध्यम के जरिए उन्होंने कॉन्टैक्ट किया है, किस मीडियम के जरिए हम उन्होंने कांटेक्ट किया है या हमने कांटेक्ट किया है, वो कौन सा मीडियम प्रेफर करते हैं, कौन सा प्रेफर नहीं करते हैं, ये सारा Interaction Management में आ जाता है। उसके बाद आप Channel Management करोगे कि जो भी आपको मीडियम एक बार पता चल गया उसको एफिशिएंटली यूज़ करोगे कस्टमर के साथ कॉन्टैक्ट करने के लिए। अगर वो ईमेल मीडियम प्रेफर करते हैं, ईमेल पे ज़्यादा रिस्पॉन्सिव है, तो आप ईमेल मीडियम प्रेफर करोगे तो उसको Channel Management के अंदर ले सकते हैं। बहुत शॉर्ट में समझाया मैंने, ठीक है, तो I hope आप समझ गए होंगे।
तो ये तो थे Types of CRM. कितने तरीके के CRM थे? तीन तरीके के CRM थे। कौन कौन से थे? Operational. Operational के अंदर तीन चीज़ें आई थी, सर्विस, marketing और सेल्स। सेकंड था Analytical CRM. Analytical CRM में जो भी आप डेटा वेटा स्टोर करते हो, उसको एनालाइज करते हो, वो सारी चीज़ें। Collaborative CRM में दो चीज़ें आई थी। Collaborative CRM का मतलब होता है कि आप डेटा जो है उपलब्ध करा रहे हो सबके पास, जितनी टीम्स हैं सब उस डेटा को यूज़ करके कोई ना कोई मतलब कंक्लूजन निकाल सकती हैं या कस्टमर्स को उस हिसाब से असिस्ट कर सकती हैं। और इसमें दो चीज़ें आती हैं, Interaction Management और Channel Management. ये था Types of CRM. अब देखते हैं क्या होता है Objectives of CRM, कि CRM किया क्यों जाता है, क्या उसका उद्देश्य है। सबसे पहला उद्देश्य यह है इसका, to simplify marketing and sales processes. जो भी marketing, क्योंकि CRM का उद्देश्य ही मतलब मेन मोटो जो यही है कि आपके सेल्स को इंक्रीज करना। कस्टमर के साथ रिलेशन बनाने का मतलब क्या है कि जो पहले से कस्टमर्स हैं उनको अपने पास रखना और जो कस्टमर्स नहीं हैं उनको कस्टमर्स बनाना, ताकि सेल्स हमारी बढ़े। ठीक है, तो पहला उद्देश्य इसका यही है कि marketing और sales process को सिंप्लीफाई करना। जो भी डेटा चाहिए इस चीज़ के लिए वो हमारे पास हो। कस्टमर कुछ भी एक चीज़ सर्च कर रहा है तो उसका पूरा डेटा marketing टीम के पास जाए, उस हिसाब से वो प्रमोशन और एडवर्टीजमेंट कर पाए। सेकंड होता है to make call centers more efficient, क्योंकि Customer Service वाला पार्ट भी CRM के अंदर ही आता है। तो जो कॉल सेंटर्स होते हैं, जो कस्टमर से डायरेक्टली इंटरेक्ट कर रहे हैं, उनके पास सारा डेटा रहता है कि हाँ भाई कौन सा कस्टमर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, कौन सा कस्टमर इंपॉर्टेंट नहीं है, कौन सा कस्टमर प्रॉफिटेबल है, कौन सा कस्टमर प्रॉफिटेबल नहीं है। उस हिसाब से क्या करे वो असिस्ट करे कस्टमर को, मतलब ज़्यादा केयर करे कस्टमर्स के। थर्ड होता है to provide better customer service. वही ऊपर वाला ही आ गया इसमें सीन कि Customer Service बहुत अच्छी होनी चाहिए। पता नहीं इसको दो बार क्यों लिखा है मैंने, बट लिख सकते हो, एक्सप्लेन करने के ऊपर आपको। फोर्थ होता है to discover new customer and increase customer revenue. ठीक है, जो आपके पहले से कस्टमर्स हैं उनको रिटेन तो करना ही है, लेकिन जो न्यू कस्टमर्स है ना, जो पोटेंशियल है, पोटेंशियल कस्टमर्स बोल सकते हो जिन्हें, जो हमारा प्रोडक्ट बाय कर सकते हैं, उनको डिस्कवर करना और उनसे क्या करना, रेवेन्यू बनाना, उनको सेल्स में कन्वर्ट करना कि वो आपका सामान खरीदें। लास्ट होता है इसका objective to cross sell product more effectively. भाई CRM का बहुत सही ये बेनिफिट या उद्देश्य बोल सकते हो कि आप क्रॉस सेलिंग कर सकते हो। क्रॉस सेलिंग का मतलब क्या है, अगर मैं आज एक वॉशिंग मशीन खरीदता हूँ तो कल को मेरे, मेरे पास है ना एक्सटेंशन बोर्ड और बाकी सारी चीज़ों वॉशिंग मशीन के साथ जो यूज, वॉशिंग मशीन का कवर, ये सारे के सजेशंस आने लग जाएंगे। तो क्रॉस सेल मतलब कि उस प्रोडक्ट के लिए आपने सर्च भी नहीं किया, लेकिन जो आपने प्रोडक्ट खरीदा है उससे रिलेटेड वो प्रोडक्ट है, तो आप वो भी चीज़ें खरीद सकते हो। जैसे अमेजोन पे कुछ एक सर्च करोगे आप, आ, मान लो आप सर्च करते हो लैपटॉप सर्च करते हो, तो थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करोगे ना तो आपको चार्जर भी दिखेगा लैपटॉप का, लैपटॉप कवर्स दिखने लग जाएंगे, है ना। ये सारी चीज़ें क्या होता है, क्रॉस सेल होता है, ताकि मतलब CRM को पता चल जाता है कि हाँ भाई इस टाइम पे ये कस्टमर ये चीज़ सर्च कर रहा है, और उसके हिसाब से उसको और प्रोडक्ट्स दिखाता है वो उस तरीके के। ठीक है, तो ये तो थे Objectives of CRM. और इतने ही ऑब्जेक्टिव नहीं है, ऐसा मत सोचो कि पांच ही ऑब्जेक्टिव होते हैं CRM के। CRM के अनगिनत ऑब्जेक्टिव हो सकते हैं। ठीक है, आपके दिमाग में आना चाहिए कि हाँ भाई CRM का मतलब क्या है, उसके हिसाब से Objectives भर भर के लिख सकते हो।
फिर आता है हमारा Advantages of CRM कि क्या इसके बेनिफिट्स या Advantages होते हैं, क्या लाभ होते हैं CRM के। सबसे पहला जो बेनिफिट यही होता है कि better knowledge of customers. Customer के साथ आप रिलेशन बना रहे हो, Customer Relationship Management कर रहे हो, तो आपको कस्टमर्स के बारे में जानना बहुत ज़रूरी है और CRM के ज़रिए आप ये कर पाते हो कि कस्टमर्स के बारे में बहुत सारी इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाती है, तो आप अपने कस्टमर्स को क्लोजली जान पाते हो। जैसे कि दुकान वाला एग्जाम्पल था, शर्मा जी के बारे में आप सब कुछ जान चुके हो, गुप्ता जी के बारे में आप सब कुछ जान चुके हो। सेकंड होता है रिटेन मोर कस्टमर्स। CRM के जरिए आप कस्टमर्स का बाइंग पैटर्न वगैरह जान के कि क्या चीज़ वो खरीद रहे हैं, क्या चीज़ पे वो फोकस कर रहे हैं, किस चीज़ पे वो फोकस नहीं कर रहे हैं, आप जो पहले से जो कस्टमर्स हैं ना आपके, उनको रिटेन कर सकते हो। थर्ड होता है बेटर सेगमेंटेशन। CRM के जरिए आपके पास सारा डेटा रहता है कि कौन सा कस्टमर्स किस तरीके से वो कर रहा है, तो अगर बहुत सारे कस्टमर का ग्रुप सेम तरीके से रिएक्ट कर रहा है या बिहेव कर रहा है, तो उसके हिसाब से आप क्या कर सकते हो, सेगमेंटेशन कर सकते हो, कस्टमर्स की ग्रुप बना सकते हो उस हिसाब से। फोर्थ होता है मिनिमाइजेस कॉस्ट, क्योंकि CRM में क्या होता है कि जो मैनुअल वर्क होता है ना, उस पर ज़्यादा बल नहीं दिया जाता है। CRM में क्या है, एक सॉफ्टवेयर है, उसमें सारी चीज़ें अपने आप स्टोर हुए जा रही हैं, ठीक है, और सारा डिसीजन CRM खुद ले ले रहा है। तो यहाँ पे क्या होगा, ज़्यादा लोगों के आपको या स्टाफ की ज़रूरत नहीं पड़ेगी मैनुअल वर्क के लिए, तो आपकी वहाँ पे कॉस्ट, जो भी कॉस्ट होती है वो मिनिमाइज हो जाएगी। फिफ्थ होता है इनहेंस कॉर्पोरेट इमेज। अब क्योंकि CRM आप कर रहे हो तो आप कस्टमर के साथ रिलेशन बना रहे हो और कस्टमर आपके पास रह रहे हैं, तो जो कस्टमर्स हैं ना वो और लोगों को भी तो बताएंगे हाँ भाई ये कंपनी है बहुत अच्छा करती है और इससे हम ये चीज़ करते हैं, तो एक कॉर्पोरेट इमेज बन रही है आपके वहाँ पे, ठीक है, क्योंकि आप कस्टमर्स के साथ रिलेशन बना रहे हो, कस्टमर्स के लिए बहुत सारी चीज़ें कर रहे हो। सिक्स होता है इंक्रीज बिजनेस ग्रोथ। वही बात है कि कस्टमर के साथ आप रिलेशन एक बार बना, मतलब CRM का एडवांटेज का मतलब यही होगी कस्टमर के साथ रिलेशन बनाने का आपका क्या एडवांटेज है, कि कस्टमर्स के लिए आप जो भी चीज़ें कर रहे हो, जो भी सर्व कर रहे हो कस्टमर को, उसका क्या एडवांटेज है। तो उसका ये भी तो एडवांटेज है कि बिजनेस ग्रोथ बढ़ेगी, सेल्स बढ़ेंगे आपकी ऑब्वियसली, है ना। लास्ट होता है इसका कंट्रोल कस्टमर डिफेक्शन रेट। अब ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि जो भी आपके पहले से कस्टमर्स हैं ना, आप CRM के जरिए ये तो कर रहे हो कि आप पोटेंशियल कस्टमर्स को कस्टमर्स में कन्वर्ट कर रहे हो, लेकिन जो आपके पहले से जो कस्टमर्स है, पहले से जो उपभोक्ता हैं आपके, उनको भी तो रिटेन करना है आपको, तो उनके लिए भी आप बहुत सारी चीज़ें कर रहे हो, ठीक है, उनको मतलब प्रमोशंस उस हिसाब से कर रहे हो, उस हिसाब से उनको ऑफर्स दे रहे हो, सारा CRM के जरिए होता है कि हाँ भाई ये पहले से हमारा कस्टमर है और इसने इतनी इतनी सेल कर रखी है, ये सारा CRM में स्टोर होता है। उस हिसाब से आप प्रॉफिटेबल कस्टमर्स को क्या कर सकते हो, रिटेन कर सकते हो, और जो नॉन प्रॉफिटेबल है उनको भी रिटेन कर सकते हो क्योंकि वो आपके पहले से कस्टमर्स हैं, एग्जिस्टिंग कस्टमर्स बोलते हैं जिसे। नेक्स्ट होता है डिसएडवांटेजेस ऑफ CRM। अब भाई Advantages हैं तो कुछ ना कुछ तो डिसएडवांटेजेस होंगे ही होंगे, नहीं भी होंगे तो लिखने के लिए तो बना ही सकते हैं। सबसे पहला है कि CRM बहुत ज़्यादा कॉस्टली होता है, खर्चीला होता है, क्योंकि CRM एक सॉफ्टवेयर होता है, जैसे कि मैंने स्टार्टिंग में बताया था, तो सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल करना, भाई जितने भी कंप्यूटर्स हैं उसमें इंस्टॉल करना, खरीदना उस सॉफ्टवेयर का प्री आप जो भी है प्रीमियम वर्जन खरीदना, उस सॉफ्टवेयर के लिए टेक्नीशियन वगैरह हायर करना, वो तो आगे पढ़ेंगे, वो तो और भी डिसएडवांटेज है, तो कॉस्टली होता है ये, ठीक है।
सेकंड होता है ट्रेनिंग। अब ऐसा तो नहीं है कि आप सॉफ्टवेयर इंस्टॉल कर लोगे सबको वो सॉफ्टवेयर चलाना आता ही होगा। CRM इतना भी ईजी नहीं होता है, मतलब माना कि यूज़र फ्रेंडली होता है, लेकिन CRM का सॉफ्टवेयर इतना ईजी नहीं होता है। तो उसके लिए हर एक एम्प्लॉय को या जो भी एम्प्लॉय उसके अंदर एंगेज्ड है उसको ट्रेनिंग प्रोवाइड करना, जो एक फर्दर कॉस्ट मतलब ऐड करता है आपके बजट में, कंपनी के बजट में। थर्ड होता है एलिमिनेट्स ह्यूमन एलिमेंट। जैसा कि मैंने पहले बताया था कि इसमें मैनुअल वर्क कम हो जाता है, इसलिए आपका जो मैनुअल स्टाफ है ना, जो मैनुअल काम करता है, उसको आप हटा सकते हो, क्योंकि मशीन के जरिए सब कुछ काम होता है, कंप्यूटर के जरिए सब कुछ काम होता है। तो यहाँ यहाँ पे क्या हो रहा है कि ह्यूमन एलिमेंट खत्म हो रहा है, और ह्यूमन एलिमेंट अगर खत्म होता है, सब कुछ आप मशीन के जरिए करोगे तो भाई उसका एक डिसएडवांटेज भी हो सकता है। अगर कस्टमर्स मशीन के साथ इंटरेक्ट कर रहे हैं या मशीन की जो डिसीजन आ रहे हैं उसके बेसिस पर हम कस्टमर्स को कुछ कर रहे हैं, तो उसका जो एडवर्स इफेक्ट भी हो सकता है कुछ ना कुछ, ठीक है, क्योंकि ह्यूमन के पास दिमाग होता है, मशीन के पास ऐसे कुछ ऐसे जैसे समझ रहे हो ना कि ब्रेन ब्रेन वाला कमी होती है। फोर्थ होता है थर्ड पार्टी एक्सेस। अगर आपने CRM में सब कुछ स्टोर कर दिया, CRM क्योंकि एक सॉफ्टवेयर है उसमें आपने सब कुछ स्टोर कर दिया, कस्टमर का सारा डेटा उसी के पास है। अगर मान लो वो डेटा चला गया किसी और कंपनी के पास या किसी थर्ड पार्टी के पास, जो आपका जो कस्टमर्स का डेटा है उसका मतलब नेगेटिव यूज़ कर सकती है। जैसे कि पीछे न्यूज़ आई थी कि भाई फ्लिपकार्ट का जो डेटा है वो लीक हो गया, कस्टमर्स की सारी इन्फॉर्मेशन और लोगों के पास चली गई। और अगर मान लो अमेज़न का जो CRM का सॉफ्टवेयर है वो फ्लिपकार्ट के पास चला जाता है, तो फ्लिपकार्ट तो जान जाएगा ना भाई अमेज़न के कितने कस्टमर्स हैं, कैसे कैसे अमेज़न उनका डेटा सेव कर रहा है, तो उनको उस हिसाब से सर्व करने लग जाएगा। तो अमेज़न के कस्टमर्स का जो भी एडवांटेज होगा वो फ्लिपकार्ट उठाने लग जाएगा। तो थर्ड पार्टी एक्सेस का यहाँ पे खतरा रहता है। फिफ्थ रहता है टेक्निकल सपोर्ट। जैसे कि मैंने स्टार्टिंग में ही बताया था कि CRM सॉफ्टवेयर के लिए टेक्निकल सपोर्ट आपको एक रखना पड़ेगा, क्योंकि उसमें बहुत सारी टेक्निकलिटीज़ आएंगी जिसको आपको सपोर्ट करने के लिए जो भी आपको दिक्कतें विक्कतें आएंगी उसके लिए एक टेक्निकल सपोर्ट रखना पड़ेगा। टेक्निकल सपोर्ट आप बाहर से भी मंगा सकते हो, क्योंकि बहुत सारी और कंपनीज होती हैं जो टेक्निकल सपोर्ट प्रोवाइड करती हैं, लेकिन उसमें रिस्क रहता है कि आपका कस्टमर का जो डेटा है वो जा सकता है या मतलब लीक हो सकता है और लोगों के पास डिस्क्लोज हो सकता है। इसलिए आप टेक्निकल सपोर्ट इन ऑफिस रखते हो या इन हाउस टेक्निकल सपोर्ट रख सकते हो अपनी कंपनी के अंदर, ठीक है। और सिक्स होता है रिकॉर्ड लॉस। अब मान लो कि CRM एक सॉफ्टवेयर है, <laughs> जैसा कि मैं हर एक स्लाइड में बोल रहा हूँ, CRM एक सॉफ्टवेयर है जिसके अंदर आप सारा जो डेटा है वो कहीं ना कहीं एक स्टोर कर रहे हो, तो वो डिजिटली स्टोर्ड है। अगर वो सारा लॉस हो जाए, डिजिटल का कुछ वो भरोसा नहीं होता भाई, कभी भी कुछ भी हो सकता है। अगर नेट पे है तो नेट अगर बैठ जाए, उस दिन नेट नहीं चल रहा मान लो किसी का भी, है ना, तो फिर वहाँ पे दिक्कत हो सकती है कस्टमर्स को सर्व करने में। अब लास्ट स्लाइड है ये हमारी, why is CRM so important. आपको मैं ये चीज़ बता देता हूँ कि अगर CRM की आपको इंपॉर्टेंस लिखनी है तो आप जो भी एडवांटेजेस आपने पढ़े हैं वो अगर सारे पॉइंट्स लिख दोगे तो वो भी सारा इंपॉर्टेंस में ही आएगा, ठीक है। तो यहाँ पे कुछ एक पैराग्राफ पढ़ लेते हैं इसी बात पे। CRM helps businesses build a relationship with their customers that in turn creates loyalty and customer retention.
ठीक है, ये तो हम स्टार्टिंग से ही पढ़ते हुए आ रहे हैं कि CRM जो है बिजनेसेस को हेल्प करता है अपने कस्टमर्स के साथ रिलेशनशिप बनाने में, ताकि जो कस्टमर्स हैं उनकी लॉयलिटी बढ़ सके और कस्टमर रिटेंशन हो सके, कस्टमर्स हमारे बिजनेस की तरफ ही रहें और बिजनेस की तरफ ना जाएं। Since customer loyalty and revenue are both qualities that affect a company's revenue, CRM is a management strategy that result in increased profit for a business. ठीक है, At its core, a CRM tool creates a simple user interface for a collection of data that helps businesses recognize and communicate with customers in scalable way. ऐसा लग रहा है दोबारा से मीनिंग पढ़ रहे हैं CRM का, है ना? तो इसका मतलब यही है कि CRM एक ऐसा टूल है जो एक इंटरफेस प्रोवाइड करता है जो जिसमें हम सारा जो कस्टमर का डेटा है वो स्टोर करके रखते हैं और उसी हिसाब से जो बिजनेस है उस डेटा को यूज़ करके कस्टमर के साथ कम्युनिकेट कर सकते हैं एक स्मूथ वे में या एक अच्छे वे में। ठीक है, I know video बहुत ज़्यादा लंबी हो चुकी है, कुछ आधे घंटे के आसपास हो चुकी है वीडियो, अभी पता नहीं एडिट करूँगा तो कितनी कम होगी, बट देखते हैं। तो I hope आप यहाँ तक पहुँच गए होगे। अगर जो भी स्टूडेंट्स यहाँ तक पहुँचे प्लीज़ कमेंट में लिख देना, सलाम है उन स्टूडेंट्स को जो यहाँ तक पहुँच गया बिना डिस्ट्रैक्ट हुए, क्योंकि मैं जब इस टॉपिक को प्रिपेयर कर रहा था ना अपने कॉलेज टाइम में, भाई बिल्कुल पल्ले ही नहीं पड़ता था ये टॉपिक कि क्या टॉपिक है ये। तो मेरे को लगा कि हाँ भाई आपके साथ भी ऐसा ही हो रहा होगा। तो मैं सोच रहा था दो पार्ट्स में वीडियो बनाऊँ, बट एक ही पार्ट में बना दी, दो पार्ट में फिर फर्दर डिस्ट्रैक्शन हो जाती है। ठीक है, तो जो यहाँ तक पहुँच गए प्लीज़ कमेंट कर देना और प्लीज़ लाइक कर देना वीडियो को, और सब्सक्राइब हो जाना चाहिए चैनल। चैनल बहुत ही ज़्यादा अच्छा चैनल है, मतलब तारीफ कर रहा हूँ अपने चैनल की खुद, तो आपको पता ही है कितना अच्छा चैनल, ठीक है, अगर मेरे पुराने स्टूडेंट्स हो या पुराना वीडियो देख चुके हो तो। तो यही था इस वीडियो में। I hope आपको जो ये टॉपिक है वो समझ में आया होगा, और अगर कोई भी डाउट है इस टॉपिक में तो प्लीज़ नीचे कमेंट सेक्शन में लिख देना, कोई भी क्वेश्चन है वो कमेंट सेक्शन में आप लिख सकते हो। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye, take care, have a nice day.